ब्रह्म ध्यान उपरांत सत्संग तुलसीदास जी द्वारा रचित हनुमान चालीसा। अगली चौपाई आपके समक्ष। तुम्हारे भजन राम को पावे, जन्म जन्म के दुख बिसरावे। तुम्हारे भजन राम को पावे, जन्म जन्म के दुख बिसरावे। तुम में डूब कर, तुमसे एक होकर हम उस ब्रह्म तत्व को पा सकते हैं। जन्म जन्म के दुख समाप्त होते हैं। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम, इससे मुक्त होते हैं। दोष से बनी इस सृष्टि में जन्म मरण का चक्र ही दुख है, क्योंकि बार बार आकर के सभी कुछ लगभग यथावत सा करना पड़ता है। उससे मुक्त होने के लिए प्राण का स्थिर होना, प्राण का ऊर्ध्वगामी होना अनिवार्य है। अनिवार्य ही नहीं, परम आवश्यक है। उसके बिना कल्याण असंभव है। भक्ति योग हो, ध्यान योग हो, संन्यास हो, कर्म हो, कहीं भी कोई भी किसी भी प्रकार का योग हो, नाद हो, इस योग मार्ग पर होता क्या है? मनुष्य के प्राण जो विचलित रहते हैं प्रतिपल, वो विचलित प्राण जो उसमें गुण कर्म के चक्र को प्रेरित करते हैं, एक्शन रिएक्शन, कर्म बंधनों को जन्म देते हैं। प्राण की स्थिरता होते ही प्राण का ऊर्ध्वगमन, ऊपर चढ़ते हुए रीढ़ से ऊपर कपाल की ओर, धीरे धीरे ये अस्थिरताएं इनके कारण समाप्त होने लगते हैं।
और प्राण की स्थिरता के अतिरिक्त इससे पार जाने का मार्ग कोई और है ही नहीं, अन्य है ही नहीं। किसी योग से, किसी प्रकार के योग से भी मूल में यही होता, शरीर में अस्थिर विचलित प्राण, विक्षिप्त अवस्था वो समाप्त होती, प्राण स्थिर और ऊर्ध्वगामी होता। विचारों में स्थिरता, कल्पनाओं में स्थिरता, चिंतन मनन कामनाओं में स्थिरता, ये तभी प्राप्त होती जब प्राण स्थिर होता। स्थिर जल में पड़ने वाले कंकड़ ही ये विचार, कल्पना, कामना, चिंतन इत्यादि जब ये स्थिर हो जाते तो प्राण स्थिर होता, प्राण स्थिर होता तो ऊर्ध्वगामी होता। श्वासों का मन, मन का श्वासों पर अधिकार होता। मूल में कौन है? प्राण। श्वास का अर्थ भी स्थिरता प्राण को देने से है, मन का अर्थ भी स्थिरता प्राण को देने से। श्वास या मन, स्थिरता तो प्राण को देनी है। तुमरे भजन राम को पावे, तुम्हें भज लिया, प्राण रूप स्थिर कर लिया, अब राम को पाना है, ब्रह्मांडीय तत्व को पाना है, आत्मानुमोक्षार्थ को पाना है, और जन्म जन्म के दुख अब समाप्त करने हैं। क्योंकि ये जन्म जन्म के दुख पता नहीं कितने लाख योनियों से निरंतर चलते आ रहे, और मनुष्य की योनि कोई एक प्रकार की है क्या? मनुष्य क्या केवल एक ही प्रकार का है? गाय, भैंस, बकरी एक योनि हो सकती है, अलग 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 अलग, पर एक मनुष्य में ही अरे बाबा लाखों योनियां हैं। सुनने में आश्चर्य होता है, पर ज्ञानियों का मानना है एक मनुष्य में ही लाखों योनियां हैं। भिन्न भिन्न प्रकृति का जीव अपने आप में एक विलक्षण योनि है। इतनी योनियों में से होकर के जन्म जन्म के दुख को अब समाप्त करना, इनफ इनफ इनफ, बहुत हो गया। तो तुम्हारे भजन के बिना, तुम में डूबे बिना, तुम्हारे स्थिर हुए बिना, तुम्हारे ऊर्ध्वगामी हुए बिना, हे पवन पुत्र, संभव नहीं है। तुम ही ब्रह्मांडीय तत्व को प्राप्त करा सकते हो, अर्थात जन्म तुम्हारे भजन राम को पावे, जन्म जन्म के दुख बिसरावे।
ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।